अब जैसा कि आप लोगों को पता है कि UP, PGT, TGT के जो इंटर्विउस हैं उनके बारे में मुझे कुस लोगों ने पूछा कि हम किस तरह से उसे क्रेक कर सकते हैं इंटर्विव को और इंटर्विव में कैसे गुड मार्क्स ला सकते हैं तो मैं आप लोगों दो तीन चीजों के बारे में बात करूँगा यह सिर्फ TGT, PGT, UP के बारे में नहीं है आप किसी भी इंटर्विव अगर टीचिंग इंटर्विव में जा रहे हैं तो आप लोगों इन चीजों के बारे में ख्याल रखना है ठीक है बेसिकली English literature के बारे मे और आप लोग अपना एक अगर मैं बात करूँ तो अब अपना जो grammar portion है उससे भी अगर हम TGT के बात कर रहे हैं grammar portion है अगर उसमें आप ठीक है तो आपको उसमें benefit ही मिलेगा तो चलिए बात करते हैं पहली चीज है कि आप लोगों के कुछ topic at least मैं कहता हूँ जाता लोग एक topic तयार करके जाते हैं मेरा suggestion है आप कम से कम तीन topic आप अपने सही से करके जाएं और हर topic में आपको 20 questions खुद से बनाने हैं और उनके answer भी खुद से लिखने हैं और preparation करके जानी है दूसरी चीज है कि board जो आपका board presentation है board presentation को क्या कीजिए कि poem novel या drama कोई भी आप ले सकते हैं मेरा suggestion रहेगा कि आप poem लीजिए ठीक है इससे बहुत ज़्यादा vast question नहीं पूछे जाएंगे आपसे novel या drama में बहुत vast question हो जाता है तो आप एक कोई भी poem लीजिए उसे practice कीजिए और पूरी poem याद करनी कोशिश कीजिए उसका presentation अच्छा रखिए pronunciation के साथ में उसमें जो सबसे important है उसमें poet का background आप बहुत अच्छे से तरीके से कीजिए इसमें भी आप 10-15 question तयार करते हैं अपने लिए practice के लिए तो बहुत अच्छा है और poetic terms जो भी उसके अंदर terms आएंगे ठीक है उस आप internet से भी search कर सकते हैं तो आप उसमें अच्छा gain कर लेंगे एक बहुत important चीज है वो है आपकी spoken जो skills है speaking skills आपकी ठीक होनी चाहिए अगर नहीं है फिर भी जितना ये matter है कम से कम इसके लिए आप इतना speaking skills कम जो रहे हैं ठीक है अब उसके बाद आती है एक big smile अपने face पर हमीशा थोड़ा सा smile रखिन की कोशिश कीजिए इससे आपका confidence show होता है चाहे आपका confidence low क्यों ना हो रहा हो लेकिन फिर भी आप confident दिखते हैं तो थोड़ा सा smiling face लेके आप अंदर जाईए अगर आप चाहत अपने particular तरीके से आप लोगों को उसमें तहरी करवा सकता हूं तो आप मुझे WhatsApp नमबर पर contact कीजिए और good luck for your interview thank you for watching bye bye take care